तो नवस्कार दोस्तों बैंक निफ्टी के एक और अनलाइज वीडियो में आपको स्वागत करते हैं आज मंगलवार का दिन तरह देखते हैं कल का क्या कुछ और आज से हमारी कैसा मार्केट में खुषाता जो कि एक काम करेगा या बना करके विचार था और ऐसा वह कि एक स्पेस स्पेस में चोटा नहीं काफी अच्षा बड़ा स्पेस कि का इस लेवल पर निकला इस लेवल में करते हैं और यहाँ चैनल को ब्रेक कि ब्रेक्ट से लेवल को ब्रेक किया इन्वेस्टर्स ने अपने कदम रखे होंगे और वहीं से मार्केट वाफिस नीचे की साइड पुछ कर गया और कहीं ना कहीं हाई अब यह उमीद है जब तक यह एक तरफा कोई रेंज ना ब्रेक करें यह यह उपर नीचे के एरिया ज्यादा देगा और जब तक हमें समल के रहना पड़ेगा दोस्तों जब तक यह रेंज ब्रेक ना होजाए आपको बड़े मोमेंटम नहीं मिलने वाले या तो गैप-पके स साथ में अगर ऐसा करते हैं नजर आए तभी आपको बड़े मोमेंटम नजर आएंगे ठीक है 34-800 की ब्रेक करने के बाद यह आपको बड़िया मोमेंटम नजर आएगा जब तक मार्केट दबा रहेगा उपर नीचे और उपर नीचे जब यह देंज ना यह लगवक्त यह दबा के रखेगी अभी हम देखते हैं आज क्या कुछ रहा मार्केट में क्या कुछ अपॉस्टनिटी हम देखते हैं देखो यह एक घंटे का चार्ट है इस प्यादत है 15 मिनिट के चार्ट पे मैंने कहा था दोस्तों अगर इस रेंज से मार्केट निकले ज्यादा नहीं ज अगर वर एक यह उपर की कि आपको अगर इस लाइन को करता है तो मार्केट वापी से गिर सकता अब दोस्तों आपनी पहली रेंज को बढ़ी केंडल टाइम स्विच के साथ में बहुत ही बहुत ही पहत्री आपको यहां मिली होगी और जब यह इस लेवल पर आया है दोस्ते तो हम क्या करते हैं पूरा का पूरा प्रेशर और यह यहां तक आ रहा है और पूरा कवरिंग दोड में अपना बड़ी केंडल गल्सों में करें अब को सर्फेस में एक च्रेड देगा अगर यह तरे जाती है तो आप इस ही का डिसकाउंट पीछे के साहिता से लेके भी उपर में लेकर सकते हो प्लेकर सकते हो ठीक है अब देखते हैं दोस्तों कल के लिए मार्केट से क्या इसको मार्केट अभी एक रेंज में जब तक मार्केट की स्रेंज के ऊपर सब्सक्राइब और ओपर वाली रेंज को ब्रेक्ट ना कर दें वैसे में मोटा-मोटी रेंज दो 34-800 की रेंज है जिसके ब्रेक करने के बाद तो बड़े उपर के मोमेंटम की उम्मीदे स्टार्ट हो जाएंगे और बड़े मुमेंटम को देख पाएंगे जब तक market इस और इस range में रहेगा, market दबा रहेगा, थोड़ा सा structure को zoom out करके भी हम एक बार के लिए देख लेते हैं, ताकि आपको थोड़ा सा depth में समझ में आ जाए, जिसे trade करने में एजी रहेगा, देखो दोस्तों, market जो structure बना के चल रहा है, यहां पर अगर हम channel pattern बनाएं, अभी proper channel pattern नहीं आ रहा है, इसलिए मैंने अभी channel pattern बनाया नहीं है, यह जो area market के लिए एहम area था, जहां से market को दबाव मिला था, उस दबाव वाले area को break करके, market sustain करके, और वहीं range में ही है, और अभी market इस range के अंदर दबा रहा है, मैंने यहां तक की range के लिए कहा था, और market य यह range यह वाली range अभी भी applicable है, अगर market नीचे की direction में आता है, इस level को पार करता है, तो यह range आपके buying के लिए बहुत बहुत बहतर रहेगी, क्योंकि अभी इसके नीचे surface बचा हुआ है, और इस surface को market यूज कर सकता, आज अच्छी मदद करने के लिए, आज का market अगर last में दे अच्छी bathroom गिरावट आई थी, जहां पर market seller trip होते हैं, तो अब हम कल की उमीद है क्या कर सकते हैं, और यह जो trip होए हैं, उन लग सब को lose market है, market रहते हुए ही कर दिया, जिसमें ज्यादा कोई बड़ी इस तरफ से है, हमें कोई psychological view नहीं मिल रहा है, ठीक है, अभी हम क्या दे क्योंकि market इस से इस range के बीच में है, उपर वाली formations में हम selling की side यूज करेंगे, इस side अगर market आ जाता है, और trapping करता है, तो कोई बहतरी momentum और setup बनेगा, तो नीचे के लिए play करेंगे, यहां तक आप easily selling की side play कर सकते हो, इस area में आप confirmly buying की side play कर सकते हो, आपको 15 minute का trigger और एक मिन करें, अगर market यहां range में है, तो करपया करके story बनने दें, ट्रेप होने दें, area break होने दें, उसके अंदर बनने वे setup को, हमें trade करना इन areas को use करते होई, यह हमारा buying area रहेगा, यह हमारा selling area रहेगा, अगर उपर की side आ जाए, तो कोई बहतरी अगर trade मिले, तो ही हमें trade करना नही करेंगे, इस area के बाद में market अगर नीचे की side बहतरी इन ट्रेप करके ऊपर की side निकले तो एक अच्छा momentum, 3700 तक आसपास तक आ सकता है, दोस्तों, ठीक है, यह हमारा कल का market रहेगा, बाकि कुछ भी रहेगा, मैं telegram पे update करता हूँ, आप अगर telegram पे नहीं जुड़े हो, त जन्ने बाद दोस्तों